नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है और मैं हूं Dr.pankaj shukla। दोस्तों, मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं रुद्राक्ष पे अगला वीडियो बनाऊंगा, तो दोस्तों ये वही वाला वीडियो है जिसकी बारे में हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों ये देखिए रुद्राक्ष का पौधा है हमारा, अब ये वृक्ष बन चुका है लेकिन इसमें अभी तक फ्लावरिंग नहीं हुई है। तो दोस्तों इसमें किस प्रकार से पुष्पन के लिए इसको प्रेरित कर सकते हैं, Stress Method एक होता है, Stress Method से हम पुष्पन को प्रेरित कर सकते हैं। इसको आप वैसे समझ सकते हैं जैसे अगर बच्चा पढ़ाई नहीं करता है तो उसको हम लोग डांटते हैं और उसको स्ट्रेस दे, देते हैं जिससे कि वो पढ़ाई को प्रेरित होता है। तो इसी प्रकार से हमने आज इस रुद्राक्ष को स्ट्रेस दिया हुआ है, तो हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहें। और दोस्तों इस वीडियो में हमने कुछ टॉपिक को कवर किया हुआ है, जैसे कंकड़ी वाले नमक का स्प्रे, लकड़ी की कील, शुद्ध देसी शहद, कपूर का प्रयोग और परिणाम, ये सब हम आपको दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों आइए सबसे पहले स्टेप वन की बात करते हैं। आपको कंकड़ी वाला नमक लेना है, ये जैसा आप देख रहे हैं, और कम से कम 10 लीटर पानी में केवल आपको 4 कंकड़ी ही नमक डालना है, 4 कंकड़ी ही नमक घोलना है, ज़्यादा नमक आपको नहीं घोलना है। इस नमक का सूत्र होता है सोडियम क्लोराइड या NaCl। दोस्तों इसका स्प्रे हमें करना है, इससे ये होगा कि इसके जो क्लोरोफिल इसका होता है, हाँ, उसमें आयोनाइजेशन बढ़ जाएगा, जिससे कि इसकी फोटोसिंथेसिस की दर बढ़ जाएगी और पुष्पन के लिए जो कंडीशन होती है, जो हार्मोन्स होते हैं वो क्रिएट हो जाएंगे। इसलिए 10 लीटर पानी में आपको इस प्रकार से 4 कंकड़ी नमक को घोल लेना है। और अगर आपका पौधा गमले में है अथवा इसके अलावा अगर आपका पौधा क्यारी में है तो आपको पूरे गमले में या पूरे पौधे को सही पत्तियों पे बहुत अच्छे से स्प्रे कर देना है। ये पहला स्टेप है। दोस्तों यहाँ पे इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है कि किसी भी प्रकार से आपके पौधे में मात्रा ज़्यादा ना हो। हम देखिए बड़े वाले स्प्रेयर से इसमें स्प्रे करवा रहे हैं और ये हमारा बहुत बड़ा पेड़ हो गया है, ये कम से कम नहीं तो 8.5 साल पुराना पेड़ है, लेकिन इसमें अभी तक फ्लावरिंग नहीं हुई है। दोस्तों इस, इसमें फ्लावरिंग का हम आपको आज परिणाम भी दिखाने वाले हैं। तो हमने 4 कंकड़ी नमक को 10 लीटर पानी में लगभग घोला है और बड़े वाली स्प्रे वाली मशीन से हमने इस पर स्प्रे करवा दिया है। इस बड़ी वाली स्प्रे मशीन से सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि आप नीचे खड़े होकर के दूर तक आप स्प्रे कर सकते हैं और जितनी भी पत्तियां हैं उनको बहुत अच्छे से नहला देना है। दोस्तों नमक की मात्रा भले ही कम हो जाए लेकिन ज़्यादा मात्रा किसी भी कंडीशन में नहीं होनी चाहिए, नहीं तो आपका, आपकी पत्तियां खराब भी हो सकती हैं। दोस्तों आइए बात करते हैं स्टेप 2 के बारे में। ये मेन स्टेप है। इस स्टेप में आपको एक लकड़ी की कील बना लेनी है। हालांकि लोहे की भी कील आप ले सकते हैं, लेकिन लोहे की कील में जंग लग सकती है। इस प्रकार से एक कोई लकड़ी ले लें और उसकी नोक को इस प्रकार से पतला कर लें। देखिए इस प्रकार से नोक को पतला होना चाहिए। आ, लकड़ी की कील से जंग लग सकती है, इसलिए पौधे को नुकसान भी हो सकता है। ये मेन स्टेप है। और पौधे को नीचे से दो बालिस्त जो है नाप लेना चाहिए, माने ज़मीन से दो बालिस्त इस प्रकार से आप देख रहे होंगे, इस प्रकार से बस यहाँ तक इतना नाप लेना है, बस यहीं पे। और यहीं पे आपको इस लकड़ी की कील को ठोक देना है और कम से कम एक इंच गहरे तक इसको ठोकना है। दोस्तों ये मेन स्टेप है स्ट्रेस का। जब ये कील इसके अंदर ठुकी हुई होगी तो ये हमारा जो पौधा है ये स्ट्रेस में आ जाएगा, माने तनाव में आ जाएगा और तनाव में आकर के निश्चित रूप से फ्लावरिंग करना स्टार्ट कर देगा। अभी तक इसमें बिल्कुल फ्लावरिंग नहीं हुई है। बस आप हथौड़ी की मदद से या इस प्रकार से ईंट की मदद से आप इसको कम से कम एक इंच गहरे तक आप इसको ठोक दें, माने जाइलम फ्लोएम सप्लाई है वहाँ तक इसको ठोक देना है। दोस्तों अब आप बात करते हैं तीसरे स्टेप की। आपको तीसरे स्टेप में शुद्ध देसी शहद लेना है। आ, दोस्तों एक जितने स्टेप हैं एक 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 हफ्ते के अंदर में आपको करने हैं, हम आपको इकट्ठे दिखा रहे हैं। यहाँ पे शुद्ध देसी शहद इस प्रकार को ले लें और उतने ही पानी में जितने पानी में आपने पहले नमक घोला था, माने दस लीटर पानी में आपको इतना शहद जो है वो लगभग दो चम्मच दो चम्मच शहद आपको उसमें घोल देना है। और इस शहद की कंडीशन ये है कि शहद जो है ये शुद्ध ही होना चाहिए, अशुद्ध शहद नहीं होना चाहिए। और इस शुद्ध शहद को अच्छे से पानी में घोलने के बाद आपको पूरे पौधे पे ठीक उसी प्रकार से स्प्रे कर देना है। दोस्तों इससे बड़ा फायदा ये होता है कि कभी-कभी ऐसा होता है कि पौधे में पौधा फ्लावरिंग तो करने लगता है, लेकिन पौधे में जो फ्लावर होते हैं वो फ्रूट में कन्वर्ट नहीं होते हैं, क्योंकि उसमें पॉलिनेशन नहीं हो पाता है। तो जितने कीट पतंगे होते हैं आसपास वो शहद की महक से आ जाते हैं और एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर बैठ जाते हैं, इससे क्रॉस पॉलिनेशन के लिए बढ़ावा मिलता है। और जब अच्छे से पॉलिनेशन हो जाता है तो पौधे में भी उस वो हार्मोन्स बनने लगते हैं, जिससे कि पौधा जो है, जिससे कि फल जो है वो पौधे पर रुका रहता है और फ्लावर जो है फ्रूट में कन्वर्ट हो जाता है। क्योंकि दोस्तों हमें रुद्राक्ष से फ्रूट लेना है, माने फल लेना है। अब ये पता नहीं कि इसमें कितने मुखी वाला रुद्राक्ष निकलेगा, आ, लेकिन इस बार हम ये कोशिश कर रहे हैं कि ये एक्सपेरिमेंट है आ, जिसको हम आजमा रहे हैं। अगर इसका परिणाम निकला तो हम आपको बिल्कुल दिखाएंगे। दोस्तों पूरे प्लांट पे आपको उसी प्रकार से आ, जो है वो स्प्रे कर देना है। यहाँ पे इस बात का विशेष ध्यान रखें कि नमक के पानी में और शहद के पानी में लगभग एक हफ्ते का गैप आपको देना है, माने एक काम लगातार नहीं करना है। एक हफ्ते के गैप के बाद आपको जो है इस प्रकार से आ, पूरे उस पर कर देना है। दोस्तों अब बात आइए बात करते हैं अगले स्टेप की। आ, रुद्राक्ष की जड़ के पास में इस प्रकार से आप चाहे कील ठोक लें या लकड़ी ठोक लें, यहाँ पे या खुरपे से गड्ढा कर लें, माने कम से कम छः इंच का गड्ढा आपको करना है जड़ से लगे हुए। देखिए दोस्तों बहुत ध्यान से देखिए, यहाँ पे हमने गड्ढा करवाया है और इस गड्ढे में आपको कपूर जो है, कपूर की एक टिक्की दबा देनी है। कम से कम चार टिक्की आप चारों तरफ दबाएं। हम यहाँ पे केवल दो टिक्की दबा रहे हैं।
चार टिक्की आप दबा सकते हैं इस प्रकार से। कपूरी टिक्की लें, दो रुपये या पाँच रुपये की टिक्की मार्केट में मिल जाती है बहुत आसानी से। और गड्ढा मतलब करीब दो या तीन इंच दूर जड़ के पास में नीचे जहाँ पे इसकी जो है एडवेंटिशियस रूट्स होती हैं, इस प्रकार से गड्ढे में डाल दें और थोड़ा सा जो है इसको गहरे में इस, इस प्रकार से दबा दें, जिससे कि कपूर धीरे धीरे घुलेगा, इसकी जड़ें जो अवशोषित करेंगी, जिससे कि जो फ्लावर जो है वो फ्रूट में हंड्रेड परसेंट कन्वर्ट होगा। ऐसा मतलब जो है प्रैक्टिस में है मेरी। ऐसे हमने नींबू में भी हमने इस प्रकार से प्रैक्टिस की है और अब हम रुद्राक्ष में कर रहे हैं। तो आपको दो या चार जगह पे कपूर को इस प्रकार से गड़ा देना है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, क्योंकि हम इसी प्रकार से नई नई जानकारियाँ आप लोगों को बताते रहते हैं। आ, और आ, बेल आइकन को दबाना न भूलें। दोस्तों देखिए, अब हम दूसरी वाली जो है इसमें कपूरी टिक्की दबा रहे हैं और इस प्रकार से कपूरी टिक्की दबाने के बाद में आप कम से कम पंद्रह दिन तक इंतजार करें। माने इस पूरी प्रोसेस में लगभग हमको एक महीना लग गया था, जिसका हम परिणाम आपको बता रहे हैं। और आप देख रहे होंगे कि इधर जो है साइड में पौधे में लकड़ी की कील गड़ी हुई है। लकड़ी की कील गड़ाने से फ़ायदा होता है, इसमें जंग नहीं लगेगी, पौधा स्ट्रेस में रहेगा। और जब भी फ्लावरिंग कंप्लीट हो जाएगी तब हम इस कील को यहाँ से रिमूव कर देंगे, यहाँ से कील को निकाल देंगे। दोस्तों आइए अब आप बात करते हैं रिजल्ट के बारे में। दोस्तों ये एक महीने के बाद का रिजल्ट है। आप ध्यान से देखिए, जहाँ पे पत्तियाँ हैं इनके गहरे में देखिए, अब यहाँ पे इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। दोस्तों देखिए, इसमें जो है अब फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है, माने फ्लावर की नई नई बड अब इसमें स्टार्ट होना शुरू हो गई है। दोस्तों पिछले सात आठ सालों में इसमें किसी प्रकार का कोई कोई फ्लावर नहीं आया था और इस बार इसमें जो है फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है, माने अभी भी फ्लावर बड आ गई हैं। अभी हम आपको उंगली से दिखाएंगे, देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिए दोस्तों, ये वाली ये ये फ्लावर बड है और पूरी जितनी पत्ती जितनी पत्तियां हैं, जितने नए नए स्टम हैं, पत्तियों के पीछे इनमें जो है फ्लावर बड स्टार्ट हो गई है। तो दोस्तों अब इसमें जब भी फ्लावर जो है खिलेगा तो एक बार इसमें हम शहद का स्प्रे और करवाएंगे, जिससे कि बहुत अच्छे से इसमें पॉलिनेशन हो जाए और इसका जो है फ्लावर जो है फ्रूट में कन्वर्ट हो जाए। अगर दोस्तों फ्लावर फ्रूट में कन्वर्ट होता है तो हम इसकी भी अपडेट आपको देंगे। दोस्तों इस संबंध में हमने कई पहले भी वीडियो भी बना रखी हैं, कृपया हमारे वीडियो सेक्शन में जाकर के प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। दोस्तों अब तो आप बहुत अच्छे से देख रहे होंगे कि इसमें फ्लावर बड स्टार्ट हो गई है। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी नए वीडियो में। आप सभी लोगों का दिन शुभ और मंगलमय हो। आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों उम्मीद करते हैं कि रुद्राक्ष आप भी लगाएंगे। जय हिंद, जय भारत।